प्रिंस फिलिप के सम्मान में तोपों की सलामी दी गई लंडन एडिनबरा, काडिफ, वेलफास जैसे कई शहरों में प्रिंस फिलिप की मौत के बाद उनके सम्मान में तोपों की गूंच सुनाई दी ऐसा नहीं है कि इस तरह की सलामी प्रिंस फिलिप को सिर्फ उनके ही देश में दी गई बलकि कभी ब्रिटिस शासन के गवार है उस्टेलिया की धर्ती पर भी उन्हें सम्मान देते हुए 41 तोपों की सलामी दी गई तोपों की सलामी के साथ ही ब्रिटिन में आठ दिनों तक चलने वाले राश्य शोक की शुरुआत हुई एज़ुरान पूरे ब्रिटिन के हर सरकारी इमारतों पर लगे जंडे जुका दिये गए एक तरफ जहां पूरे ब्रिटिन में तोपों की सलामी दी जा रही थी वहीं प्रिंस फिलिप के आधिकारिक निवास विंटसर कैसल के बाहर आम लोगों ने अपने अपने तरीके से शद्धांजली दी किसी ने कैसल की दिवार के बाहर फूल रखे तो किसी ने खत बता दें शुक्रवार को प्रिंस फिलिप का 99 साल की उम्र में इसी विंटसर कैसल में निधन हो गया था